यदि आप चाहते हैं कि किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए प्यार भर दे, किसी भी स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बना दे, ताकि वह स्त्री बार बार आपके पास फोन करे, 24 घंटे आपके प्यार में तड़पे, आपके बगैर नहीं रह पाए, तो सिर्फ दो लाल मिर्च लेकर के, एक लवंग लेकर के, एक काला धागा लेकर के इस वशीकरण टोटका को कर दीजिएगा। सिर्फ दो मिनट के भीतर भीतर में आपका प्यार आपके लिए तड़पेगा। आप जिस भी स्त्री को चाहते हैं, जिस भी स्त्री को अपना बनाना चाहते हैं, जिसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, वह स्त्री आपसे प्यार करने लगेगी। आपके प्यार में इस कदर से deewani ho jayegi कि हमेशा सिर्फ आपके बारे में सोचेगी और आपको छोड़कर कभी भी नहीं जाएगी। मेरे प्यार पर भक्तों, यह एक ऐसा vashikaran टोटका है कि सिर्फ एक बार के करने से कोई भी स्त्री हो, पल भर में आपको पाने के लिए सबको छोड़कर आपके पास आ जाएगी। मेरे प्यार पर भक्तों, प्यार को पाना चाहते हैं, मन चाहे प्यार से शादी करना चाहते हैं, चाहते हैं प्रेमी प्रेमिका में प्यार बढ़ाएं, वैवाहिक जीवन में खुशहाली लाएं, तो सिर्फ इस vashikaran टोटका को एक बार कर दीजिएगा। आपका प्यार आपके साथ रहेगा, आपसे मोहब्बत करेगा और आपके लिए तड़पेगा। कैसे करना है आइए बताते हैं। उसके पहले छोटा सा आपसे विनती है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यार भक्तों, इस vashikaran टोटका को घर बैठे बैठे करना है, बिना मंत्र के, बिना अन्य सामग्री के आप इस vashikaran टोटका को करके किसी भी स्त्री को अपने प्यार में deewani बना सकते हैं। देखिएगा, इसके लिए सिर्फ दो लाल मिर्च की ज़रूरत है, एक लवंग की ज़रूरत है और एक काला धागा की ज़रूरत है। इसके अलावा कोई भी सामग्री नहीं चाहिए। फिर चमत्कार देखिएगा, सिर्फ दो मिनट के भीतर भीतर में आपका vashikaran हो जाएगा और जिस भी स्त्री को चाहते हैं वह स्त्री आपके मुट्ठी में हो जाएगी, आपसे प्यार करने लगेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। कैसे करना है आइए बताते हैं। उसके पहले आपसे विनती है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिएगा करना क्या होगा, सबसे पहले एक कोई भी लाल मिर्च ले ले, ठीक है ना, कोई भी एक लाल मिर्च ले ले। इस मिर्च को लेकर के सबसे पहले करना क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। इस मिर्च के बीचों बीच में आपको एक लवंग लेकर के सबसे पहले अपने सर से इसको तीन बार उल्टा घुमाना है। क्या करना है, इस लवंग को लेकर के अपने सर से तीन बार उल्टा घुमा करके इस पे स्त्री का नाम लेकर के फूंक लगाना है, सिर्फ तीन बार। उसके बाद में इस लवंग को क्या करना है, इस मिर्च के बीचों बीच में आपको इस प्रकार से गांथ देना है, जैसे कि हम गांथ रहे हैं। ध्यान से देखिएगा मेरे प्यार पर भक्तों, ये बहुत ही शक्तिशाली vashikaran टोटका है। एक बार में ही असर दिखाना शुरू कर देता है और आपका प्यार जहां भी रहेगा आपसे मोहब्बत करने लगेगा। जैसी कि मैंने लवंग को इस मिर्च में मैंने गांथ दिया है, उसके बाद में आपको क्या करना है, दूसरा मिर्च लेना है।
इस मिर्च को अपने दाहिने हाथ में लेकर के सबसे पहले आप अपना सात बार नाम बोले, उस स्त्री का सात बार नाम बोले, इस पे फूंक लगा दे नाम बोल करके। उसके बाद में अपने मन में आपको क्लीम कृष्णाय क्लीम कृष्णाय क्लीम कृष्णाय बोलना है। कितने बार? सिर्फ 21 बार। 21 बार क्लीम कृष्णाय बोलने के बाद में आप क्या कीजिएगा, इस मिर्च को लेकर के आप इसी मिर्च के ऊपर से इस प्रकार से रख करके इसको गांथ दीजिएगा, यानी कि दोनों मिर्च आपस में सटा होना चाहिए, ठीक है ना। और लवंग से ही इस पे गांथना है, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा, लवंग से ही इस पे आपको गांथना है। जैसे ही आप इतना कर दीजिएगा आपका काम हो जाएगा। आप जिस भी स्त्री का नाम लिए हैं इस vashikaran टोटका में, वह स्त्री आपसे मोहब्बत करने लगेगी, आपके लिए दिन रात तड़पेगी, आपके पास फोन करेगी, आपको छोड़कर नहीं जाएगी। मेरे प्यार पर भक्तों, अब करना क्या है ताकि वह स्त्री आपसे प्यार करने लगे। देखिएगा, सभी काम आपका हो गया, थोड़ा काम और बाकी है। इसको लेकर के लवंग सहित दोनों मिर्च को लेकर के आप क्या कीजिएगा, कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए इसको अपने तकिए के नीचे रखें। जिस तकिए पे आप सर रख करके सोते हैं उस तकिए के नीचे इस मिर्च और लवंग को रखें। इसके बारे में किसी को नहीं बताए, फिर चमत्कार देखिएगा। अगले दिन आप इस मिर्च को और लवंग को लेकर के किसी भी चौराहे पर जाकर के जला दीजिएगा और अपने पैरों से मसलते समय उस स्त्री का चेहरा मन में बसा करके उसका नाम बार बार लीजिएगा, चमत्कार देखिएगा। वह स्त्री आपके पीछे पीछे उसी समय से आना शुरू कर देगी, आपसे बात करना शुरू कर देगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। यह आजमाया हुआ vashikaran टोटका है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।